जय Shri Ram I am doctor Manish Jaiswal. अभी नीट के स्टूडेंट के बीच दो मुद्दे ट्रेंडिंग में हैं। एक कि जो पेपर लीक हुआ है उसके कारण से क्या री नीट एग्ज़ाम होना चाहिए, और दूसरा मुद्दा ये है कि जिन बच्चों ने पेपर दिया है, अपने मार्क्स कैलकुलेट कर लिए हैं, तो उनको एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होना चाहिए, क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ जाना चाहिए, क्या उनको उस मार्क्स पे मेडिकल कॉलेज की सीट अलॉट होगी या नहीं होगी। तो वेल, हम लोग यहाँ पे दूसरे मुद्दे पे बात करेंगे कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा। इससे पहले नीट एग्ज़ाम से पहले मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ था जिसमें मैंने हाईएस्ट सेगमेंट को कवर किया था कि हाईएस्ट ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकता है, जिसके आधार पे डेढ़ दो महीने में आप अपने प्रिपरेशन को अच्छा कर सकें और अपने आप को सेव कर सकें। वेल, एग्ज़ाम होने के बाद लास्ट जो मैंने कट ऑफ वीडियो आपको दिया हुआ है उसमें पिछले साल छत्तीसगढ़ में जो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग हुई थी उसमें Pandit JNM medical college और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज महासमुंद दोनों के क्राइटेरिया को ध्यान में रखते हुए ये कहा गया था कि इतना कट ऑफ जा सकता है। Pandit JNM medical college यहाँ का छत्तीसगढ़ का सबसे बढ़िया मेडिकल कॉलेज है, बेस्ट मेडिकल कॉलेज है। स्टेट कोटा के थ्रू कोई भी स्टेट टॉपर जो होता है वो पंडित जेएनएम मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना पसंद करता है। और जो महासमुंद मेडिकल कॉलेज है, जनरली जिनके मार्क्स जो होते हैं लोअर साइड में होते हैं या कट ऑफ मार्क्स जो गया हुआ था उसमें से ज़्यादातर बच्चों ने महासमुंद ही चूज़ किया था। कहने का मतलब एक्चुअली मैं समझाने की कोशिश करूंगा आपको। बहुत सारे बच्चे अलग अलग जगहों पे जो कमेंट करते हैं कि मेरे 570 नंबर आए हैं ये मिलेगा क्या, पाँच सौ इक्यासी नंबर आए हैं ये मिलेगा क्या। देखिए, ये काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के तरीके पे भी डिपेंड करता है, आपके चॉइस फिलिंग ऑर्डर पे भी डिपेंड करता है कि आपने किस कॉलेज को किस ऑर्डर पे रखा हुआ है, तो वो आपको मिल सकता है या नहीं मिल सकता है। जिन पे हम लोग रिजल्ट आने के बाद, काउंसलिंग प्रारंभ होने के बाद कंटिन्यूअसली बात करेंगे। आप सारी चीज़ों को कोशिश करें कि एक साथ ही जान लें, तो ऐसा कोई शॉर्टकट नहीं होता है। डे बाय डे डेटा भी चेंज हो जाता है, नए नए इन्फॉर्मेशन भी हमारे साथ जुड़ते जाते हैं, जिसके आधार पे कट ऑफ का जो प्रेडिक्शन है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। पर ज़्यादातर केसेस में आप ये देखेंगे कि ये लगभग एक ही मार्क्स के आसपास रहता है। वेल, अगर हम लोग कॉलेज वाइज बात करें, जैसे ज़्यादातर बच्चों के यही क्वेश्चन होते हैं कि collegewise Chhattisgarh में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज का कट ऑफ क्या जाएगा, तो उस पर आप ज़रा थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे टोटल दस गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं और उनकी नंबर ऑफ सीटें भी मैंने मेंशन कर दी हैं। अभी नए मेडिकल कॉलेज खोलने की बात तो बहुत ज़ोर शोर से चल रही थी, लेकिन अभी वो ठंडे बस्ते में हैं क्योंकि इलेक्शन तक तो कोई चांस है नहीं और आफ्टर इलेक्शन भी मुझे संभावना कम ही नज़र आती है। प्राइवेट मेडिकल कॉलेज दो खुल सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम ये मान के चलते हैं कि लास्ट ईयर जितनी सीटें थी उतनी ही सीटें रहेंगी, रिजर्वेशन पॉलिसी भी लास्ट ईयर जैसा ही रहेगा। उस आधार पे जो कॉलेजेस हैं इनको हमने चार सेट में डिवाइड किया है। जो पहला सेट है इसमें कोई डाउट नहीं है, मार्क्स चाहे बच्चे के जो भी हैं, अगर वो छत्तीसगढ़ का डोमिसाइल है और काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर रहा है तो प्रेफरेबली उसका विश होता है कि Pandit J N M medical college Raipur में उसको एडमिशन मिले, तो अनडाउटफुली पहला चॉइस तो वही भरा जाता है। इसलिए यहाँ पे मैं, आप देखिए मैंने कुछ मार्क्स मेंशन किया है कि यदि आप अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, 620 प्लस मार्क्स हैं, तो आप अपने आप को समझिए कि आपको पंडित जे एन एम मेडिकल कॉलेज मिल जाएगा। एक सर्वे कराया था मैंने सिंपल सा अपने यूट्यूब चैनल में ही, आपने भी शायद उसमें पार्टिसिपेट किया होगा, तो उसमें काफ़ी सारे लोगों ने जो रिस्पांस किया और ये मैंने देखा कि तकरीबन सिक्सटीन परसेंट, सोलह परसेंट लोगों ने ये शो किया है कि उनके मार्क्स 600 प्लस हैं और ये इंडिकेट करता है कि इस बार जो है 600 प्लस वालों की संख्या यहाँ पे छत्तीसगढ़ में बढ़ी है। इसलिए नो डाउट पहला जो मेडिकल कॉलेज है वहाँ का जो कट ऑफ है थोड़ा सा हायर साइड में रहने वाला है। बाकी जो फाइनल कट ऑफ है वो तो काउंसलिंग के बाद ही डिसाइड होगा और यदि आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है तो इट डजेंट मैटर कि आपके मार्क्स कितने हैं, अगर आप नीट क्वालिफाइड भी हैं तो भी आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एनीवे, तो अनरिजर्व कैटेगरी से 620 प्लस यदि आपके मार्क्स हैं तो आप एक्सपेक्ट करिए कि आपको पंडित जे मेडिकल कॉलेज मिल जाएगा। ओबीसी में 610 612 मार्क्स हैं तो एससी कैटेगरी में 520 प्लस मार्क्स हैं। अच्छा, इसका मतलब कतई ये नहीं है कि इससे कम मार्क्स हैं तो आपको चॉइस फिलिंग ऑर्डर चेंज कर देना है, ये सारी चीज़ें बिल्कुल, इसलिए मैं कहता हूँ वीडियो को पूरा देखा करें और अगर जिसको भी आप फॉलो करते हैं, है ना, ऐसा नहीं कि एक टीचर का एक वीडियो देखा फिर दूसरे का देखा, ऐसा नहीं, जिसको आप फॉलो करते हैं आप कंप्लीटली देखिए, समझिए और उसके आधार पे ही डिसीजन लीजिए कि किस तरीके से काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना होता है। एसटी कैटेगरी में 421 प्लस मार्क्स वाले Pandit Jain medical college expect कर सकते हैं। अब हुआ क्या है कि देखिए, बायो और केमिस्ट्री का पेपर आप अच्छे से जानते हैं कि रिलेटिवली या तो आप कह सकते हैं कि लास्ट ईयर जैसा ही था या थोड़ा सा इजी ही था, इसलिए मार्क्स जो है थोड़ा बढ़े हैं। ईडब्ल्यूएस में 570 580 अगर नंबर हैं, अच्छा ईडब्ल्यूएस का मैं स्टार इसलिए लगा दे रहा हूँ क्योंकि इसमें भी बहुत ज़्यादा डेटा फ्लक्चुएट करता है। कई बार क्या होता है बच्चे नहीं रहते हैं और कई बार क्या होता है बहुत ज़्यादा बच्चे रहते हैं उसी कैटेगरी में, तो जो अगर बहुत ज़्यादा बच्चे हैं तो हो सकता है कि ये जनरल के इक्विवेलेंट हो जाए, अनरिजर्व के इक्वल हो या उसके आसपास हो। कम बच्चे हैं डेफिनेटली ये क्या हो जाएगा, ड्रॉप हो जाएगा। तो ये जो रेंज मैंने दिया हुआ है ये मैक्सिमम रेंज है। इस मार्क्स के ऊपर अगर आप क्या रहे हैं तो आप अपने आप को 100% सेफ समझिए कि आपको Pandit J N M medical college Raipur मिल जाएगा। अब सबसे लोअर मोस्ट में चले जाते हैं जो कट ऑफ एक्चुअली डिसाइड करता है, GMC Mahasamund, government medical college Mahasamund. अब अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपके मार्क्स पाँच सौ बावन हैं या उससे ज़्यादा हैं तो आप अपने आप को सेफ समझिए।
ओबीसी में 545 46, 545 46 तक। अगर बात करें एससी कैटेगरी की तो 450 प्लस मार्क्स हैं अगर आपके, और यही एक तरह से कहा जाए तो ये कट ऑफ हो सकता है जिसमें आपको 450 प्लस एससी कैटेगरी है तो आपको आप मान के चलिए कि मेडिकल कॉलेज की सीट मिल जाएगी। Then after ST category में जाते हैं तो 341 प्लस। लास्ट ईयर से अगर हम लोग कंपेयर करें तो जितने भी ट्रेंड अभी तक देखने को मिल रहे हैं ये बता रहा है कि जो कट ऑफ है इंक्रीज़ होना चाहिए, क्योंकि नंबर ऑफ सीटें भले ऑल ओवर इंडिया बढ़ी हैं लेकिन छत्तीसगढ़ में फ़िलहाल कोई भी सीट इंक्रीज़ होते हुए नहीं दिख रही है। और अगर आप ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं तो 490 500। अब इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में भरमार आ जाएगा कि सर मेरा तीन सौ तीस नंबर आ रहा है, एसटी कैटेगरी से बिलोंग करता हूँ, कौन सा कॉलेज मिलेगा, 440 नंबर आ रहा है, एससी कैटेगरी से बिलोंग करता हूँ, कौन सा कॉलेज मिलेगा। तमाम प्रकार के कमेंट्स मिलेंगे। ध्यान से चीज़ों को समझिए। मैंने या किसी और ने जो कट ऑफ ये दिया हुआ है ये उपलब्ध डेटा के आधार पे है। इसका कतई ये मतलब नहीं है कि आपके नंबर इससे कम है तो आपको मेडिकल कॉलेज नहीं मिलेगा। ये ऑफिशियल बिल्कुल नहीं है, ये कम्प्लीटली अनऑफिशियल है। ऑफिशियल कट ऑफ कब डिसाइड होगा? जब काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगी और उसके बाद ये देखा जाएगा कि कौन से नंबर पे किसको एमबीबीएस के कॉलेज अलॉट हुए हैं या नहीं हुए हैं, वही ऑफिशियल कट ऑफ होता है। ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए होता है ताकि आप अपनी स्ट्रेटजी, अपनी प्लानिंग बना सकें। अगर आपके मार्क्स बहुत ज़्यादा लोअर साइड में हैं, for example you are unreserved category से बिलोंग करते हैं, 510 नंबर हैं, 520 नंबर हैं, तो you have to take a decision कि भले आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर रही है, बिल्कुल करिए, लेकिन आप सही समय पे एक डिसीजन लीजिए कि क्या आप आगे ड्रॉप करके फिर से प्रिपरेशन करना चाहते हैं या आप ड्रॉप नहीं करना चाहते, कोई ना कोई कोर्स चूज़ करना चाहते हैं। एमबीबीएस के अलावा भी बहुत सारे अच्छे कोर्सेज हैं अवेलेबल हैं जिसके, जिसमें नीट के माध्यम से एडमिशन्स होता है। तो ये डिसीजन मेकिंग में आपके लिए हेल्पफुल हो, इसलिए ऐसे वीडियोज़ आपके सामने लाए जाते हैं। या लाइक फॉर एग्जांपल जैसे आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपके मार्क्स है ना 480 हैं, 490 हैं, तो आपको एक निर्णय लेना होगा कि आप या तो प्रिपरेशन कंटिन्यू रखेंगे सिंपली, या तो फिर आप प्रिपरेशन डिसकंटिन्यू करेंगे और उस मार्क्स पे आपके लिए जो बेस्ट अवेलेबल कोर्स होगा उसको आप ज्वाइन करेंगे। ये चीज़ें रहती हैं, इसलिए ये सब वीडियोज़ आपके सामने होते हैं। नाउ ये पहला सेट ऑफ कॉलेज है, ये लास्ट। अब बीच के जो बच्चे होते हैं बार बार पूछते हैं अलग अलग मार्क्स बता के अलग अलग कैटेगरी से, तो देखिए वो 100% प्रेडिक्ट करना इसलिए पॉसिबल नहीं है कि चॉइस फिलिंग के ऑर्डर पे डिपेंड करता है। मैंने एक यहाँ पे आइडियल चॉइस फिलिंग ऑर्डर यहाँ पे डाला हुआ है कॉलेज के आधार पे। सपोज अगर अब इससे कम मार्क्स है तो बट ऑब्वियस है, इससे कम मार्क्स है मतलब अब सीधे पाँच सौ बावन की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, लाइक मे बी लाइक आपका 600 प्लस है या 610 प्लस है, लाइक है ना 590 है, तो आपको प्रोबेबिलिटी इन कॉलेजेस की है। सिम्स मिल सकता है, जगदलपुर या राजनांदगांव। अब हो सकता है आपका घर राजनांदगांव हो, आपने राजनांदगांव को पहले भर दिया है सिम्स से, तो बट ऑब्वियस है कि उसी मार्क्स पे आपको राजनांदगांव मिल जाएगा।
हो सकता है कि आपका घर बिलासपुर के पास हो, आपने बिलासपुर को पहले डाला हुआ है तो आपको सिम्स बिलासपुर मिल जाएगा। तो ये चीज़ें रहती हैं। तो सेकेंड सेट ऑफ कॉलेज में ये सिम्स बिलासपुर, जीएमसी जगदलपुर और जीएमसी राजनांदगांव आते हैं, जिनके क्रम को बच्चे अलग अलग भरते हैं। प्रेफरेंस में किसी ने जगदलपुर को ऊपर डाल दिया है, प्रेफरेंस में किसी ने राजनांद को डाला है, राजनांदगांव को डाला है, तो उसके आधार पर मिलेगा। अब इसके बाद जो ये तीन हो गया, इसके बाद दो तीन मैंने कॉलेज रखे हैं, जीएमसी अंबिकापुर, जीएमसी रायगढ़ और Chandulal Chandrakar government medical college Bhilai. इनसे लोअर मार्क्स, ठीक है, और इनसे अपर मार्क्स वाले बच्चे डेफिनेटली, है ना, मतलब ऐसा तो नहीं कि आपके 620 नंबर आ रहे हैं और आप ये कॉलेजेस को टॉप पे रखोगे, ऐसा भी बिल्कुल नहीं है। तो जो मिड रेंज के मार्क्स रहेंगे, ज़्यादातर पॉसिबिलिटीज़ है उनको मिलने के। अब आ जाते हैं इसके आसपास, जैसे 550, 60, 70 जो नंबर हैं, उनको ये कॉलेजेस मिलने की संभावना है। आप सब में ऐसी 10-20 10-20 नंबर का प्लस माइनस करके अपना कॉलेज खुद प्रेडिक्ट कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये है, किसको बेस्ट नहीं चाहिए। हर स्टूडेंट चाहता है कि उसको अपने मार्क्स पे सबसे बेहतरीन कॉलेज मिले। उसके लिए सिंपल सही तरीका ये होता है कि जब आप चॉइस फिलिंग ऑर्डर करें उससे पहले एक तो मेरे वीडियो देख लेना, ठीक है, और समझदारी से करें चॉइस फिलिंग, ताकि आपके मार्क्स पे आपको सबसे बेस्ट कॉलेज जो अवेलेबल है, जो मिल सकता है। अब ऐसा नहीं कि मेरे नंबर आए हैं 570, चाहता मैं Pandit J N M medical college Raipur हूँ तो मुझे वो क्यों नहीं मिलेगा, क्योंकि आपके ऊपर मार्क्स वालों ने Pandit J N M medical college को प्रायोरिटी में ऊपर में रखा हुआ है, और जब तक आपके मार्क्स पे अलॉटमेंट स्टार्ट होता है तब तक वहाँ की सीटें फुलफिल हो चुकी होती हैं। तो ये तो बात हो गई इन्फॉर्मेशन की, है ना। अब आप मत सोचिए कि सर ये पूरा भरेंगे और वीडियो एक घंटे का बनाएंगे, उसकी ज़रूरत नहीं है। तो चीज़ों को समझने का प्रयास करिए, किसी भी चीज़ के लिए हड़बड़ाने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपकी इच्छा है डेफिनेटली आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करिए, करना भी चाहिए। किसी के कहने से कि मेरे को नहीं मिल सकता, मेरे इससे कम मार्क्स हैं, कोई डिप्रेस विप्रेस होने की ज़रूरत नहीं है। आप काउंसलिंग में बिल्कुल पार्टिसिपेट करिए, वो भी एक प्रकार का लर्निंग प्रोसेस ही है। आपको मिल गया कॉलेज, बहुत अच्छा, आप डेफिनेटली ज्वाइन करिए। नहीं मिलता है तो चीज़ों को सीखने में काम आएगा। जब अगर आप प्रिपरेशन कंटिन्यू रखते हैं, अगले साल जब आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे तो आपको किसी के हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऐसा मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है, करते हैं काउंसलिंग में पार्टिसिपेट, लास्ट राउंड तक वो जाते हैं, कई बार मिल भी जाता है, है ना, लक बाई चांस ऐसा हो भी जाता है, स्टे वैकेंसी राउंड में मिल भी सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इन चीज़ों को समझिए। और आपके सारे कमेंट्स के या व्हाट्सएप मैसेजेस के मैं इंस्टेंट आंसर नहीं दे सकता, मेरे कुछ पर्सनल मजबूरियां हैं, तो उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं किसी ऐसे इन्फॉर्मेशन के साथ। जय श्री राम।